हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code चैनल में। और हमारी सीरीज चल रही है chai aur python। चाय की चुस्कियों पे हम python के इन डेप्थ के बारे में देख रहे हैं। तो लास्ट वीडियो जो था हमारा इंस्टॉलेशन, आई होप उसने आपको थोड़ा बहुत परेशान तो किया होगा, बट कोई दिक्कत नहीं है, इस वीडियो में बाकी कहानी भी क्लियर हो जाएगी। uh, मेरा सिर्फ गोल इतना सा है कि अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपका python एटलीस्ट इंस्टॉल होना चाहिए, आपको एक हेलो वर्ल्ड प्रिंट करवा सकूँ। ठीक है, बस इसके बाद हम आगे चलेंगे। इस वीडियो का जो हमारा टारगेट है वो बहुत ही छोटा सा टारगेट है, सिर्फ 300 कमेंट्स का within 24 hours of the upload of this video. तो होपफुली कि आप लोग uh, 24 आवर्स के अंदर ही हमारे इतने कमेंट्स करवा देंगे। तो प्लीज़ टारगेट फटाफट अचीव करवा दीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा और चलते हैं आगे। अब पता है मुझे इस वीडियो की सबसे सरप्राइजिंग बात क्या लगती है कि देखिए python में ऑलरेडी कोई इतना कॉम्प्लेक्स काम नहीं हो रहा है, बड़ा ही बेसिक सा काम होता है। लेकिन सरप्राइज इस बात का है कि कोई भी क्यों नहीं इंट्रोड्यूस करता है इसको। इस वीडियो को देखने के बाद आपको लगेगा कि यार सही मायने में तो python अब समझ में आ रही है कि एक्चुअली में behind the scene inner working होता क्या है python का। अभी तक तो सिर्फ लोग या तो हैंड रिटन नोट्स दे रहे थे या सिर्फ कोड कर रहे थे, तो <laughs> ऐसा नहीं होना चाहिए ना, कभी तो कोई इंजीनियरिंग बिहाइंड द सीन की बात करे ताकि इंटरेस्ट बना रहे। तो इस वीडियो को देख के आपको बहुत मज़ा आएगा, ये प्रॉमिस है। तो चलिए चलते हैं। अब मेन जो प्रॉब्लम वाली बात है ना वो क्या है एक्चुअली मैं आपके साथ में पहले स्क्रीन शेयर करते हैं कि जब हमने हेलो वर्ल्ड python लिखा था, ये हेलो चाय, तब तक तो कोई दिक्कत नहीं थी, आ, सिर्फ एक हेलो चाय ही लिखा था हमने, चाय विद python, चाय और python, तो तब तक मामला ठीक था। जैसे ही हमने थोड़ा सा और कोड लिखा जिसमें हमने कुछ ये इंपोर्ट स्टेटमेंट भी लिख दिए अपने पहले ही वीडियो के अंदर, फ्रॉम इस फाइल में से इस मेथड को ले आओ और इस मेथड को यूज़ करा, तो हमारे पास में एक ये underscore underscore py cache underscore underscore, पहली बात तो ऐसा नाम रखता कौन है कि दो अंडरस्कोर पहले और फिर वो दिखता है एक अंडरस्कोर जैसा है। फिर ये पाई कैश है क्या चीज़, और इसके अंदर ये फाइल आई कहाँ से जो कि है hello python hello underscore chai dot C python dash three one two dot P Y C. ये कहाँ से आई, क्यों आई, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, क्या बिना फाइल के इसके रन कर सकता हूँ, क्या python इसको वापस से प्रोड्यूस करेगा, क्या होगा जब मैं कोड में कोई चेंज करूँगा। तो ये सारी चीज़ें हमें एक्चुअली में जाननी थी और इसी के बारे में हमारा ये पूरा वीडियो है ताकि हमें python का बेसिक्स क्लियर हो, इंटरनल्स जो होते हैं python के वो हमें पता लगे। अच्छा, कई लोग कह रहे होंगे कि अच्छा सर ये बन गया तो ये क्या ये कंपाइल हुआ है, क्या ये इंटरप्रेट हुआ है। अब आधे से ज़्यादा लोग ना इन छोटी बातों पे इतनी बहस करना पसंद करते हैं कि मेन मुद्दे की जो बात है उसको छोड़ देते हैं। सर python तो इंटरप्रिटेड लैंग्वेज होती है, सर python तो कंपाइल्ड लैंग्वेज होती है, बस इसी बहस में लगे हुए हैं। ये नहीं जानना कि एक्चुअली में वर्किंग बताओ ना, मैं खुद जज कर लूंगा इंटरप्रिटेड है कि कंपाइल्ड है, वर्किंग बताओ। चलिए आपको वर्किंग ही समझाते हैं इस लैंग्वेज की, बड़ी इंटरेस्टिंग वर्किंग है। पहले चलते हैं हम हमारे आईपैड व्यू पे।
तो ये है हमारा आईपैड व्यू। जिन लोगों को नहीं पता कि हम कुछ थ्योरी वगैरह डिस्कस करते टाइम हमारा यही वाइट बोर्ड है, यही ब्लैक बोर्ड है, यही डिजिटल बोर्ड है, इसी पे हम काम चलाते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि python की inner working क्या है, कैसे python इंटरनली काम करती है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया, python में कोई इतना हज़ार कॉम्प्लेक्स चीज़ नहीं है कि python आपको समझ ही नहीं आए। बड़े ही बेसिक लैंग्वेज है, इंग्लिश जैसे काम करती है, बट इसका जो प्रोसेस है वर्किंग का वो कुछ इस तरह से होता है। सबसे पहले हमें यूज़ करना होता है python का एक इंटरप्रेटर, या फिर आप python का सॉफ्टवेयर बोल लें तो ज़्यादा ठीक रहेगा अभी, क्योंकि वही इंस्टॉल करा है। और फिर आपको देना होता है कि मेरी स्क्रिप्ट कौन सी रन करनी है। अब आप इसको स्क्रिप्ट बोलिए, इसको प्रोग्राम बोलिए, इसमें कोई अंतर नहीं है। कुछ लोग स्क्रिप्ट बोलते हैं, मैं प्रोग्राम बोलता हूँ, या आप प्रोग्राम बोल लीजिए, कोई इसमें खास अंतर नहीं आने वाला। हमने उसको फाइल का नेम दिया chai dot py और उसने जो भी उसके अंदर इंस्ट्रक्शन थे उसको एग्जीक्यूट करवा दिया, चाहे वो प्रिंटिंग का इंस्ट्रक्शन हो, चाहे कोई कैलकुलेशन का इंस्ट्रक्शन हो, या हो सकता है कोई वेब पेज बनाने का इंस्ट्रक्शन हो, जो भी उसने इंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर दिया। तो जब वो इंस्ट्रक्शन कंप्लीट करते हैं तो बिहाइंड द सीन आपको कुछ दिखता है। ये जो मैंने बनाया है ये एक्चुअली में python का आपका कोड है <laughs> ये इसी तरह से दिखता है। तो सबसे पहला काम जो होता है वो है byte code. हाँ जी, python भी आपके लिए byte code ही बनाती है। ये मोस्टली आपके पास हिडन रहता है, कुछ कुछ केसेस में आपको विजिबल हो जाता है। जैसे आप फाइल इंपोर्ट वगैरह करते हैं तो, तो आपको इजीली विजिबल होता है, इसलिए आपको ये पाई कैश वाला फोल्डर दिखाई दिया। बट हमने जब फर्स्ट फाइल अपनी रन करी तो वहाँ पे भी वो बनता है, बट मोस्टली आपसे हिडन ही रहता है। इसलिए जब आप मेन फाइल जब आपने रन करते हो तो मोस्टली उस केसेस में बनता ही नहीं है वो पाई कैश वाला फोल्डर, और जो उसके अंदर पी वाई सी फाइल आई है वो है एक्चुअली में मेन आपका। तो वो जो है आपके पास वो है byte code. Byte code पे भी अभी और चर्चा करेंगे, ये आपका जावा वाला byte code वगैरह मत समझ लेना इसको, ऑलमोस्ट वैसा ही है बट नहीं, थोड़ा सा अलग भी होता है। तो byte code अपना बनता है। byte code बनने के बाद जैसे आपने python इंस्टॉल करी ना, तो python के साथ साथ एक और चीज़ आपके सिस्टम में इंस्टॉल होती है, वो है python वी एम, जिसका नाम है python virtual machine. यही वो virtual machine है जो आपका एक्चुअली में कोड रन करती है। तो ये byte code जो है उसके बाद फेच किया जाता है python virtual machine के अंदर, और यहाँ पे आपका पूरा कोड रन होता है। इसके बारे में भी और डिटेल अभी हम चर्चा करेंगे इन्हीं नोट्स के अंदर, बट यही बेसिक काम है। तो देखा, कुछ ज़्यादा इसमें कुछ खास था ही नहीं, ना ही कोई ऐसे थ्रेड्स हैं, ना लूप्स हैं, ना कुछ इस तरह से है कि क्यूज़ लग गई, ऐसा कुछ नहीं है। बस सिंपल byte code बनेगा, byte code बनने के बाद python सीधा virtual machine में जाता है और वहाँ पे कोड रन होता है। तो बड़ा ही बेसिक सा काम है। अब हम चलते हैं, हमारा जो स्टेप वन है वो क्या होता है, कंपाइल टू byte code. अब जैसे मैं लिखूंगा कंपाइल टू byte code, कुछ लोग सोचेंगे कि अरे ये तो कंपाइल्ड लैंग्वेज हुई ना, byte code में हुआ। नहीं, ये एक्चुअली में एक कहने का तरीका है, ये एक टेक जार्गन बोल सकते हो आप इसको, या टेक्नोलॉजिकल टर्म है कि एक्चुअली में जब आपका python का कोड कन्वर्ट होता है byte code में तो वो कंपाइल्ड डाउन होता है, तो उसको एक इंटरप्रिटेशन टर्म है वो। तो इससे ये मत सोच लेना कि नहीं नहीं python अब क्योंकि byte code बनता ही है तो मैं तो कंपाइल्ड लैंग्वेज कहूँगा, नहीं ऐसा नहीं है। वो एक इंटरमीडिएटरी स्टेप है आपका, जिसमें हम बोलते हैं कि वो python का आपका जो सारा source code है वो कंपाइल डाउन होता है byte code में। अब byte code जो है ना वो आपका लो लेवल कोड है, मशीन कोड नहीं है, लो लेवल कोड है जो कि प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है।
यानी कि अब इससे फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ेगा कि आप इस कोड को आप चाहो तो वैसे तो रन करा सकते हो इसको भी, कि आप इसको मैक पे रन कर रहे हो या विंडोज़ पे, उसको बेसिकली अब रन कराने के लिए एक python वीएम लगेगा, वो वीएम कहीं पे भी हो सकता है। इसीलिए क्लाउड के अंदर आपने सोचा होगा, सुना होगा कि python काफ़ी यूज़ आती है, इसीलिए क्योंकि एक बार अगर आपके पास लो लेवल कोड आ गया है, बाइट कोड आ चुका है, तो उसके बाद उसको आप अलग अलग मशीन्स पे, अलग अलग वीएम्स पे भी, जहाँ पे भी हमें बेसिकली python वीएम मिल जाएगा वहाँ हम रन करा देते हैं। अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग बात क्या है कि आपका जो byte code है ना, वो एक्चुअली में फास्टर रन करता है, क्योंकि जो भी चेक्स करने थे, सिंटैक्स वगैरह के, जो भी पार्सिंग वगैरह करनी थी, वो सब हो चुकी है मोस्टली, पूरी तरह से नहीं होती है बट मोस्टली आपकी हो चुकी होती है। इसीलिए byte code जो है वो कंपेरेटिवली आपकी स्क्रिप्ट से तो कंपेरेटिवली ज़्यादा फास्ट रन करता है, इसलिए byte code python प्रेफर करती है। अच्छा, जो ये byte code है ना, ये जो हमारी फाइल दिखी थी हमें स्टार्टिंग में, जो डॉट py सी लंबा सा नाम था, हेलो अंडरस्कोर चाय समथिंग समथिंग, वो एक्चुअली में जो डॉट py सी है वो एक्चुअली में आपका कंपाइल्ड python ही है। इस कंपाइल्ड python के अंदर ना बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें होती है। इसको कई बार फ्रोजन बाइनरीज भी कहा जाता है। अब फ्रोजन बाइनरीज जैसे ही नाम आता है ना, कई लोगों को लगता है अच्छा फ्रोजन बाइनरीज मतलब कि ये जो डॉट py सी इसको प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है तो मैं इसको ले जाके विंडोज़ पे रन करा दूं या इसको ले जाके मैं मैक पे रन करा दूं। नहीं नहीं, वो एक अलग स्टेप है। वो एक्चुअली में फाइनल आउटपुट है जिसके अंदर आपको फ्रोजन बाइनरीज तो ऑफकोर्स लगती है, लेकिन साथ में आपको कुछ एक इंडिपेंडेंट मशीन्स भी लगती है जो कि आपको डॉट ई एक्स सी या इस तरह का कोड प्रोड्यूस करती है। python में ऑप्शंस हैं वो भी प्रोड्यूस करने के, तो उसके थ्रू करते हैं। बट हाँ, उनमें ये ज़रूर है कि उसमें एक मेजर रोल जो आपका है वो फ्रोजन बाइनरीज का ही होता है। तो देखा कितना छोटा सा प्रोग्राम है, लेकिन वहाँ पे लिखा जाता है इतना सब कुछ। अब हमारे पास एक और फोल्डर जो आया था वो आया था underscore underscore py cache underscore underscore. अब क्या है, कई बार जब आप इस तरह का सॉफ्टवेयर लिखते हैं तो आपकी जो ये फ्रोजन बाइनरीज है डॉट py सी है, ये कई बार डिलीट होके रिकंस्ट्रक्ट भी होती है, कई बार इसके वर्जन्स भी बनते हैं कई, क्योंकि आप जैसे जैसे कोड में चेंज करोगे उतना ही तो कोड लिखोगे नहीं, तो अलग अलग चेंज करोगे, तो उस हिसाब से वो सारी अगर आपके मेन फोल्डर के अंदर आएगी तो सोचिए कितनी सारी फाइल्स आपके पास भर गई है। तो सिर्फ उन्हीं को ऑर्गेनाइज्ड रखने के लिए python अपने आप का एक सिस्टम फोल्डर आपके लिए बनाता है जो कि python के लिए ही यूजफुल है, underscore underscore py cache. By the way, Python के अंदर जब भी आप काम करेंगे तो आपके ये अंडरस्कोर अंडरस्कोर और लास्ट में भी अंडरस्कोर अंडरस्कोर आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, ये कई जगह आपके यूज आएंगे। ये सिर्फ एक आ, ये चीज़ दर्शाता है कि ये चीज़ें python के लिए इंटरनल यूज़ के लिए, जैसे पाई कैश हमें उससे कोई ज़्यादा काम नहीं है, बस हम समझ रहे हैं उसको समझने के लिए, हमारा तो कोई रोल उसके अंदर है नहीं, तो उसका नाम पाई कैश है। तो इसी तरह से जब भी आप ये अंडरस्कोर अंडरस्कोर ये देखोगे फर्स्ट या फाइल के लास्ट में, तो इसी तरह के ये python के लिए यूजफुल है। तो सिर्फ पाई कैश नहीं, बहुत सारे मॉड्यूल्स और बहुत सारे इस तरह के फोल्डर्स के नाम, फाइल्स के नाम आप इस तरह से देखोगे जिनका एक अपने आप में इम्पैक्ट होता है। python उस नाम के बेसिस पे आपकी चीज़ों को कुछ एक अलग वैल्यू देती है, कुछ अलग समझती है। तो अलग अलग रोल्स हैं उसके, वो हम आगे जाके देखेंगे, बट अभी के लिए इतना जान लो कि हाँ, ये जैसे ही आपने लिखा अंडरस्कोर अंडरस्कोर स्टार्ट और एंड में, तो मतलब आप कुछ एक इंपॉर्टेंस दर्शाना चाह रहे हो उसका python के लिए। हो सकता है python उसको इंटरनल यूज़ में ले, या फिर हो सकता है आप कुछ फीड करना चाह रहे हो python को, उस काम में ही आता है।
अच्छा, ये जो पूरा नाम बनता है ना हमारे पास में, ये देखिए जो नाम बना hello underscore chai dot C Python dash three one two dot P Y C, इस नाम के अंदर क्या है, दो चीज़ें मेन इंपॉर्टेंट होती है। एक आपका सोर्स चेंज, अच्छा मैंने चेंज के अंदर यहाँ पे हम लिखना ही भूल गए, ठीक है जी, ये लीजिए अभी लिख देते हैं चेंज, ठीक है। तो एक तो आपका सोर्स चेंज, जैसे जैसे आपका source code चेंज होगा तो क्या होता है, मोस्टली ये जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ये जितनी भी होती है ना, ये कुछ ना कुछ डिफिंग एल्गोरिदम यूज़ करती है, यानी कि डिफरेंस फाइंडिंग एल्गोरिदम। ये क्या करती है, कंपेयर करती है कि आपका जो पहले का source code था उससे हमने कुछ PYC बनाया, अब आपने कुछ source code में चेंज कर दिया तो कितना चेंज कर दिया, पूरा कंप्लीटली फिर से नहीं बनता है, सिर्फ जो चेंजेस होते हैं वो वहाँ पे जाते हैं। जैसे आपने कभी गिट यूज़ करा हो तो गिट वापस से पूरा source code थोड़ा ना पुश करता है, जिन फाइल्स में सिर्फ चेंज है वो चेंजेस को पुश करता है। तो उसी तरह से कुछ यहाँ पे भी सोर्स चेंज के लिए डिफिंग एल्गोरिदम्स यूज़ होती है python के अंदर इंटरनली, अब वो काम होता है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट है कि python का कौन सा वर्जन आप यूज़ कर रहे हो वो भी इंपॉर्टेंट होता है इस पूरे के पूरे PYC को बनाने के लिए। तो देखिए हेलो चाय तो उस फाइल का नाम था, लेकिन उसके बाद हमने सी python यूज़ करा। अब python के ना बहुत सारे वर्जन्स अवेलेबल है मार्केट में। जब आप स्टैंडर्ड python के बारे में बात करते हैं तो यानी कि हम सी python का जो इंटरप्रिटेशन है वो हम यूज़ कर रहे हैं, आप ज़्यादातर यही यूज़ करने वाले हो, बट ऐसा नहीं है कि यही है, बहुत सारे और वर्जन भी है। तो यहाँ पे ये जो PYC बन रहा है उसके लिए python का वर्जन भी इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए इसने नाम दिया सी python. अच्छा, सी python भी बहुत तरह से आता है, जैसे python अभी देखा मेरे सिस्टम में पहले कोई दूसरा था, फिर मैंने दूसरा इंस्टॉल करा, तो मेरे पास अभी जो है वो है थ्री डॉट वन टू। तो ये जो फाइल का नेमिंग कन्वेंशन है वो कुछ इसी तरह से होता है थ्री वन टू। तो ये थ्री वन टू ऐसे ही कुछ हवा में नाम नहीं लिख दिया उसने, उसने python का एक्चुअली में वर्जन लिखा है थ्री डॉट वन टू। तो इससे आपको पता लग जाता है कि अच्छा ये जो python की हमारी जो बाइनरीज बनी है, byte code बना है, बाइनरीज तो नहीं, byte code बना है, ये एक्चुअली में python three dot one two version पे बना है, इसने यूज़ करा है स्टैंडर्ड python का सी python और वहाँ से हमारे पास ये फ्रोजन बाइनरीज आई है। ओके, ये एक और अभी रिसेंटली ही, रिसेंटली मेरा मतलब है कुछ तीन चार पाँच साल के अंदर ही ये इम्प्लीमेंटेशन हुआ है कि ये जो आपका dot P Y C file है ये आपकी इंपोर्टेड फाइल्स पे बनेगा। इसीलिए मैंने आपको जो पहला ही हमने वीडियो इंट्रोड्यूस किया था जहाँ पे सिर्फ हेलो वर्ल्ड लिख के ज़्यादातर छोड़ देते हैं, मैंने आपसे कुछ इंपोर्ट भी करवाया, थोड़ा एक्स्ट्रा पेन दिया आपको, क्योंकि ये जो चीज़ है ना, ये पूरी कहानी ये एक्चुअली में इंपोर्टेड फाइल्स पे ही आती है, ये कभी भी टॉप लेवल फाइल्स पे नहीं आती। टॉप लेवल फाइल से मेरा मतलब है जब पूरे फोल्डर के अंदर फाइल ही एक हो, आप कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर ही नहीं रहे हो, तो फिर ऑब्वियसली बात है क्यों ही इसका ज़रूरत पड़ेगा, क्यों ही ऑप्टिमाइजेशन की इतनी ज़रूरत पड़ेगी, एक ही तो फाइल है, सीधा ही हमारी जो python virtual machine है उसमें डालो और काम खत्म करा दो। बट जब चीज़ें इधर से उधर से इंपोर्ट होती है तब ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत आती है कि क्या बेस्ट तरीका हो सकता है कि उसको हम लेके आ सकें और इंटरनल कंपाइलर आपके काम करते हैं। तो ये हो गया हमारा बेसिक पूरा काम। अब छोटा सा डिस्कशन हम पीवीएम पे भी कर लेते हैं। देखिए पीवीएम जब बोलते हैं ना python virtual machine, तो बड़ा ही ऐसा लगता है कि अरे यार कुछ भयंकर वाला डिस्कशन कर दिया हमने, जबकि कुछ है नहीं इतना ज़्यादा।
एक बेसिकली छोटा सा सॉफ्टवेयर है virtual machine, और उसके अंदर क्या है, कंटिन्यूसली एक लूप चलता रहता है, जिस लूप के अंदर आप जैसे कोई भी फाइल फेड करते हो उसको एग्जीक्यूट कर देता है सारा का सारा, बस इतना सा काम है उसका। अब हो सकता है आप उसके अंदर byte code फीड कर रहे हो तो वो कंटिन्यूसली तो लूप चल ही रहा है, byte code जैसे ही दिया तो उसने स्टार्ट से लेके एंड तक उसको एग्जीक्यूट करा दिया, और इसीलिए python को इंटरप्रिटेड लैंग्वेज कहा जाता है, यानी कि एक लाइन बाय लाइन इंटरप्रेट हो रही है, तो वो पीवीएम की वजह से ही उसको इंटरप्रिटेड लैंग्वेज कहा जाता है। और ऐसा नहीं कि हमेशा byte code ही फीड होता है, पीवीएम की सबसे अच्छी बात यह कि आप डायरेक्ट python स्क्रिप्ट्स भी उसमें दे सकते हो, और इसीलिए आपका पीवीसी सबके लिए जनरेट नहीं होता है। जो बेसिक आपकी टॉप लेवल फाइल्स है, कुछ आपने main dot P Y, hello dot P Y कुछ लिखा है, तो वहाँ पे आपको कभी देखने को ही नहीं मिलता है। अब मोस्टली जो ऑनलाइन आपके कंपाइलर्स हैं या इस तरह के हैं, ये चीज़ें आपसे हाइड कर देते हैं, आ, वो आपको नहीं बताएंगे कि एक ऐसा हिडन फोल्डर भी जनरेट हुआ है। तो आ, इसीलिए मैं कहता हूँ इंस्टॉल करो, चीज़ों को देखो और थोड़ा सा प्रॉब्लम लो। अच्छा, ये जो पीवीएम है ना, इसको एक रन टाइम इंजन भी बोला जाता है। जैसे हर लैंग्वेज को ना एक रन टाइम इंजन चाहिए ही होता है, बिना रन टाइम इंजन के ना कोड वर्क करना तो पॉसिबल ही नहीं है। ऐसा है कि बिना इंजन के आप कार चला रहे हो तो बिना इंजन के कार नहीं चलती। अब आप उसमें चाहे डीजल इंजन डालो, पेट्रोल इंजन डालो या फिर इलेक्ट्रिक इंजन, एक इंजन तो चाहिएगा। इसीलिए कई लैंग्वेजेस, जैसे आपने अगर मुझसे JavaScript पढ़ी हो तो वहाँ पे भी मैं इंजन की काफ़ी बात करता हूँ कि जैसे अपना नोड का जो वी एट इंजन है वो एक्चुअली में कोड रन करता है, नोड रन नहीं करता है। नोड तो उसके ऊपर अराउंड एक रैपर है। इसी तरह से जो आपका python होता है, यहाँ पे हमारे पास हज़ार इंजन नहीं है, हमारे पास सीधा पीवीएम है जो कि डायरेक्टली python डॉट ऑर्ग से आता है। सब यही इंजन उठाते हैं और कोई नोटबुक में लगा देता है, कोई उसको मिनी conda में लगा देता है, तो काम अपना यही होता है, बट बेसिकली उसी को ही रन टाइम इंजन कहा जाता है। अब इसीलिए जैसा कि मैंने बताया, इसको python इंटरप्रेटर हम बोलते हैं। तो इसीलिए उम्मीद है आपको अब काफ़ी कुछ इसका समझ में आया होगा। जो लोग शायद पहली बार सीरीज़ देख रहे हैं, हाँ, हमारा थोड़ा सा ऐसा रॉ चलता है, कभी चाय पीते हैं साथ में, कभी पानी पीते हैं, चलता रहता है अपना ऐसे, ठीक है। एक कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स आपके इंटरव्यू पर्सपेक्टिव के लिए। अगर आप हाई एंड कंपनियों में काम करना चाह रहे हैं या ओपन सोर्स जो कंपनियां होती है, वो इस तरह की बिहाइंड द सीन डिटेल्स काफ़ी पूछती है। वो सिर्फ आपसे ये नहीं कहेगी कि ये प्रिंट करा दो या ये python बना दो। इसीलिए python के अंदर एंथुजियास्ट बहुत है और रिजेक्शन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो इन डेप्थ नॉलेज की बहुत ज़्यादा कमी है। सबसे पहली चीज़ तो आपको पता होनी चाहिए कि byte code ना मशीन कोड नहीं है, ये डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन नहीं है जो आप अपनी इंटेल चिप या एप्पल चिप को दे सकते हो। मशीन कोड डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन होता है आपके हार्डवेयर के लिए, लेकिन byte code ना मशीन कोड नहीं है। तो इसलिए याद रखना, byte code कभी भी नहीं होता है। किसी भी लैंग्वेज में अगर byte code बन रहा है ना, वो कभी भी मशीन का इंस्ट्रक्शन नहीं है। मशीन का इंस्ट्रक्शन जैसे असेंबली लैंग्वेज प्रोड्यूस करती है या फिर आपकी कोई भी लैंग्वेज प्रोड्यूस करती है जो डायरेक्टली हार्डवेयर को इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, तो byte code वो नहीं है, ये याद रखना। byte code ना यहाँ पे python स्पेसिफिक इंटरप्रिटेशन है, python के लिए ही इंस्ट्रक्शन है। तो इसको जो byte code को है ना, ऐसा नहीं कि आप कोई दूसरी virtual machine ला के, जैसे जावा की virtual मशीन्स वगैरह होती है, उसमें आप फीड कर दो, तो नहीं, ये पूरा ऑप्टिमाइज भी उसके लिए हुआ है, लिखा भी उसी के लिए गया है, स्पेसिफिकेशन भी उसी की है, तो ये python स्पेसिफिक इंटरप्रिटेशन है। अच्छा, अब इतनी बात कर ली तो थोड़ी सी बात इस पर भी कर लेते हैं। अभी देखिए हमने जो यूज़ करा वो यूज़ करा सी python, और आप मेजोरिटी केसेस क्या 90% केसेस में आप सी python ही यूज़ करने वाले हो। कुछ एक एक्सेप्शंस होते हैं वहाँ पे ज़रूर आप कुछ इसका अलग वर्जन या अलग ऑप्टिमाइजेशन वगैरह यूज़ कर लेते हो, बट ज़्यादातर केसेस में आप सी python यूज़ करोगे। जब भी भी स्टैंडर्ड python या python नॉर्मल किसी ने कहा है तो उसका मतलब है स्टैंडर्ड इंप्लीमेंटेशन, उसका मतलब है सी python. और रेगुलर जितने भी आपके पैकेजेस मैनेजर्स हैं या उबंटू में आप इंस्टॉल करो तो हमेशा आपके सी python ही डिफ़ॉल्ट आएगी। इसीलिए बाकी जितने वर्जन हैं उनको स्पेसिफिकली मेंशन करना पड़ता है कि नहीं नहीं नहीं, मैं पंगे सी python से नहीं ले रहा हूँ, मुझे पंगा लेना है किसी और वेरिएंट के python से। अब और वेरिएंट है कौन से? देखिए जाइथन भी है एक जिसको जे python बोलते हैं। जाइथन ज़्यादातर तो मैंने नहीं सुना बोलते हुए, बट जे python ही बोलते हैं इसको। इसी तरह से आयरन python भी है। जे python ऑब्वियसली बात है, जावा की बाइनरीज के साथ जब आपको आ, कुछ वर्क करना होता है तब उस तरह से आगे जाके हम और डिस्कशन करेंगे कि क्या मतलब है मेरा कि जावा की बाइनरीज से या फिर जावा में बात करने से, वो भी आपको बाद में बताएंगे। और उसके बाद ये आयरन python भी होता है। इसके अलावा स्टैकलेस भी है, पाई पाई भी है। जैसे कॉन्करेंसी में आपको ज़्यादा काम करना है तो आप स्टैकलेस वर्जन यूज़ करते हो, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड ज़्यादा करना है तो आप पाई पाई यूज़ करते हो। और ये सिर्फ कुछ नाम लिखे हैं, और भी बहुत सारे नाम हैं। python बड़ी इंटरेस्टिंग लैंग्वेज है और इसीलिए मुझे ज़्यादा मज़ा आता है python के अंदर काम करने में। तो I think इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ा सा एक क्लियर हुआ होगा कि अच्छा इंटरनल इतना काम भी python के अंदर होता है, हमने सिर्फ हेलो वर्ल्ड लिखा और इतना सारा इंटरनल काम हो गया। बट आपको शायद देखने में लगे कि बहुत इंटरनल काम हुआ है, बट मेरी नज़र से अगर देखोगे तो लगेगा इतना ही काम है, अब चाहे कोड में कुछ भी लिखूं, और ज़्यादा behind the scene internal depth नहीं आ रही है। अब तो मुझे बस सिंटैक्स सीखना है, ये लैंग्वेज कैसे कैसे काम करनी है, उसके स्टैंडर्डाइज्ड फीचर मुझे जानने हैं और बस मुझे अपना काम करना है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ python के अंदर इतनी हज़ार चीज़ें नहीं है। एक जो हमारा थ्योरेटिकल डिस्कशन आता है थोड़ा सा वो मेमोरी को लेके आता है, इम्यूटेबल म्यूटेबल, क्योंकि उसको देखने का पर्सपेक्टिव एक आपको बदलना पड़ता है। उसके बाद म्यूटेबल इम्यूटेबल ये हमेशा के लिए क्लियर हो जाते हैं आपके, तो वो हम करेंगे, ऑब्वियसली बात है। तो बस यही था एक छोटा सा video behind the scene Python की inner working के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ शेयर करिएगा, क्योंकि इस तरह के inner working वीडियोस को लोग शेयर कम करते हैं, इसीलिए ये वीडियोस कम बनाए जाते हैं। पर आप अगर शेयर करेंगे और लोगों को बोलेंगे कि नहीं हमें ऐसे वीडियोस पसंद है, तो बाकी क्रिएटर्स भी फिर बनाएंगे, तो सबका भला है इसके अंदर। तो प्लीज़ शेयर करिएगा फटाफट से। और एक छोटा सा असाइनमेंट आपके लिए कि अगर आपको ये inner working समझ में आए, थोड़ी और रिसर्च करिएगा इसके ऊपर और इसके ऊपर एक अच्छा सा आर्टिकल लिखिएगा। One of my favourite website Hashnode, जिस पे सारे डेवलपर्स ही ब्लॉग लिखते हैं, तो वहाँ पे लिखिएगा और इस वीडियो को एम्बेड ज़रूर करिएगा उसके अंदर और शेयर कीजिएगा मुझे भी ट्विटर वगैरह सब जगह, ट्विटर लिंक्डइन। तो आर्टिकल लिखने से आपकी भी थोड़ी टेक्निकल कैपेबिलिटीज़ बढ़ेगी। करने का मन हो तो कर लीजिएगा, कोई ऐसा फोर्स नहीं है और कोई ऐसा कंपल्शन नहीं है। बट हाँ, एक कंपल्शन है, चाय पीते रहिए, कोड एंजॉय करते रहिए। चलिए, सब्सक्राइब कर दिया तो ठीक है, नहीं कर दिया तो हम भी कहीं नहीं जा रहे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।